पीजीआर मतलब प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। अलग अलग मात्रा में जब हम पीजीआर फसल पर छिड़काव करते हैं तब हार्मोन के फसल पर अलग अलग तरीके से हमें रिजल्ट दिखाई देते हैं। जैसे कि ethrel है, बहुत कम मात्रा यानी पीपीएम में फसल में गया तो ककड़ी यानी कि खीरा जैसी फसलों में फ्लावरिंग बढ़ जाती है। लेकिन वही ethrel ज़्यादा मात्रा में फसल में जाए तो लीफ फॉल यानी पत्तियां झड़ने लगती है। यह सब कैसे होता है, यह जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा। आधा अधूरा ज्ञान ना लेके जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो इस वीडियो में हमें ethrel कौन सी कंपनी का लेना चाहिए, ethrel का टेक्निकल क्या है, ethrel की मोड ऑफ एक्शन क्या है, ethrel किन किन फसलों पर इस्तेमाल किया जाता है, ethrel फसलों में कौन से कारण के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मतलब इसके पर्पस क्या है, इसके ज़्यादा रिजल्ट लाने के लिए इसके साथ कैसा कॉम्बिनेशन करना चाहिए, चाहे वो न्यूट्रिएंट का हो या केमिकल का। इन सभी सवालों के जवाब के साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। ethrel bayer कंपनी का आता है, जिसमें इथेपॉन उनतालीस प्रतिशत एस एल फॉर्मुलेशन में उपलब्ध है। और इथेपॉन एडवांस पेस्टिसाइड का एडपॉन के नाम से, हाईफील्ड कंपनी का इथेपॉन के नाम से, ट्रॉपिकल का टैकपॉन के नाम से, कैनरी कंपनी का बिसॉन के नाम से। आता है। अब यहाँ पे सब अलग-अलग कीमत पर मिलते हैं। कीमतें अलग-अलग होने पर भी यह सब कार्य तो फसल में समान ही तरीके से करते हैं, इसलिए ज़्यादा महंगा यानी ज़्यादा अच्छा यह बात दिमाग में से निकाल दो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ब्रांड के कारण यह पैसा बढ़ जाता है, बाकी कुछ नहीं है। इसलिए बेझिझक होकर कोई भी प्रोडक्ट लाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस पर भी कई बार प्रोडक्ट रिजल्ट नहीं देते हैं, चाहे वो ब्रांड हो या कोई आम कंपनी का ethrel हो। क्यों रिजल्ट नहीं आते, इस सवाल का जवाब हम आगे वीडियो में जानने वाले हैं। उससे पहले ethrel की मोड ऑफ एक्शन क्या है यह हम जानते हैं।
ethrel एक सिस्टेमिक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है जो फसल में डिकम्पोज होकर यानी अंदर जाकर इथेफॉन का विघटन होकर इथिलीन में बदल जाता है, जिससे फसल पर अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। या इथेफॉन का इथिलीन में रूपांतरण होता है और साथ में इसमें गैस एक्शन भी है। अब जानते हैं ethrel क्यों इस्तेमाल किया जाता है। ethrel सबसे ज़्यादा पत्तियां गिराने के लिए, मतलब लिप फॉल करने के लिए, जिसे अंग्रेजी में एक और शब्द है defoliation करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब फसल की पत्तियां ज़्यादा हेल्दी होने के कारण पतझड़ नहीं होती है, पत्तियां नहीं गिरती है, पत्तियां सिर्फ पानी के तनाव से नहीं गिरती है, तब ethrel का इस्तेमाल किया जाता है। यह हर एक फसल में नहीं किया जाता है, यह भी ध्यान में रखें। दूसरा सबसे बड़ा कारण ethrel का इस्तेमाल फलों को पकाने के लिए किया जाता है, जिसे हम ripening भी कहते हैं। कुछ कारणवश फल यदि समय पर नहीं पका पका पाए तो हमें इस ethrel का इस्तेमाल करना चाहिए। तीसरा और आखिरी इसका इस्तेमाल यदि हम बहुत कम मात्रा में खीरा की फसल में करते हैं ethrel का इस्तेमाल, तो इससे फ्लावरिंग बढ़ जाती है, इससे मादा फूलों की संख्या खीरा की फसल में बढ़ती है। आपको यकीन नहीं आता तो ये स्क्रीनशॉट देख लीजिए। और ज़्यादा मात्रा में ethrel गया तो हमें फ्लावरिंग में बहुत समस्या उत्पन्न होती है, तो इसका इस्तेमाल जानकार आदमी से सलाह मशवरा लेकर ही इस्तेमाल करें। अब जानते हैं ethrel कौन कौन सी फसलों में इस्तेमाल किया जाता है। यह अंगूर अनार में पतझड़ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपके यहाँ कौन से फसलों में कौन से कारणवश इसका इस्तेमाल होता है ethrel का, यह हमें comment में ज़रूर बताना। कपास में इसका इस्तेमाल हार्वेस्टिंग के वक्त किया जाता है, जिससे पत्तियां का सारा रसायन कपास में आकर हार्वेस्टिंग बहुत अच्छी होती है, उपज अच्छी होती है। अब इसका इस्तेमाल करते वक्त इसमें क्या-क्या कॉम्बिनेशन करते हैं, यह आज की खास बात के बाद में जानते हैं। आज की खास बात में खीरा में मादा फूलों की संख्या बढ़ाने के लिए ethrel बहुत कम मात्रा में देना पड़ता है। इसमें गलती से हमने ethrel ज़्यादा डाल भी दिया तो हमारा नुकसान भी हो सकता है, इसलिए इसका बहुत आसान तरीका मैंने ढूंढ निकाला है। प्रोपेक्स सुपर की वीडियो में हमने यह जाना था कि प्रोपेक्स सुपर में भी कम मात्रा में ethrel होता है, तो हमें सिर्फ खीरा में प्रोपेक्स सुपर का इस्तेमाल करना है। इसे एक तीर से हम दो निशाने लगा सकते हैं। पहला कीटनाशक भी जाएगा, इंसेक्ट कंट्रोल हो जाएंगे, और दूसरा हमारा ethrel भी जाएगा, जिससे मादा फूलों की संख्या भी बढ़ जाएगी। प्रोपेक्स का डोज और अन्य जानकारी जानने के लिए ऊपर के आई बटन पे क्लिक करके आप प्रोपेक्स सुपर का वीडियो बाद में भी देख सकते हो। फल पकाने के लिए मतलब आम, केले, सेब जैसे फल पकाने के लिए पहले कैल्शियम कार्बोनेट का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब वह बैन हो चुका है, हमारे हेल्थ को वो बहुत नुकसान पहुंचाता है, इसलिए गवर्नमेंट ने उसे बैन कर दिया है। तो इसलिए ethrel से फल कैसे पकाते हैं यह हम जानते हैं। 10 मिली ethrel का ethrel को 10 लीटर पानी में डाल दें और जिन फलों को हमें पकाना है उन्हें उस पानी में डुबोकर निकालें। आपके फल इस तरीके से ज़रूर तो पक जाएंगे, लेकिन आपने इसे ज़्यादा डोज अगर फल पकाने के लिए ethrel का इस्तेमाल किया तो फल तो आपके बहुत जल्दी पक जाएंगे, लेकिन उतनी ही तेज़ी से वह सड़ भी सकते हैं। इसलिए फल पकाने के लिए जितना कम हो उतना कम ethrel का इस्तेमाल आप फल पकाने के लिए ethrel का इस्तेमाल करें, जिससे फल पककर ज़्यादा दिनों तक हमें उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं। काले रंग के अंगूर में भी यह नियम लागू होता है, इसलिए काले रंग के अंगूर में भी ethrel का इस्तेमाल कम से कम मात्रा में ज़रूरत होने पर ही करें। अब कीमत और डोज जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ethrel का डोज 300 मिली से लेकर 600 मिली तक ज़रूरत के हिसाब से ethrel का इस्तेमाल हमें करना चाहिए 200 लीटर पानी के लिए। एक लीटर ethrel की कीमत 2000 रुपये के करीब करीब आती है। अब जानते हैं ethrel के कॉम्बिनेशन के बारे में। आप ethrel का लीफ फॉल करने के लिए उपयोग करना चाहते हो तो इसका इस्तेमाल यूरिया, अमोनियम सल्फेट जीरो बावन चौंतीस के साथ आप ज़रूर कर सकते हो। ethrel के ज़्यादा रिजल्ट पाने के लिए आपको पीएच करना भी बहुत ज़रूरी है। पीएच के लिए फॉस्फोरिक एसिड 20 मिली 200 लीटर पानी के हिसाब से ज़रूर लें। और एक महत्वपूर्ण बात, अगर ज़मीन में नमी हो, फसल को पानी दिया गया हो या ethrel छिड़काव के बाद बारिश होने पर ethrel के लीफ फॉल के रिज़ल्ट हमें नहीं मिलते हैं, चाहे वो कितना भी ब्रांडेड लाओ या कोई भी लोकल कंपनी का हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।